हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class 3rd की english togetherwith का chapter number 4 theperfectscore पढ़ेंगे। इस चैप्टर का हम लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे और इसको हिंदी में समझेंगे। चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आइए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। Zaidi was the best speller in the whole class and everybody knew it. Zaidi अपनी क्लास में सबसे अच्छी स्पेलिंग्स लिखता था, सबसे सही स्पेलिंग्स लिखता था और उसकी सारी क्लास ये बात जानती थी कि वो बहुत बेस्ट स्पेलर है, ये सबसे अच्छी स्पेलिंग्स लिखता है, सबसे सही करेक्ट स्पेलिंग्स लिखता है हर वर्ड की। He could spell difficult words very easily. वो डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट वर्ड्स को बड़ी ही ईजिली लिख दिया करता था, उसकी स्पेलिंग्स बहुत आसानी से लिख देता था। His spelling ability got him the perfect score in each weekly test. उसकी जो स्पेलिंग एबिलिटी थी, जो उसकी क्षमता थी स्पेलिंग लिखने की, उसकी वजह से उसको हर वीकली टेस्ट में perfect score मिलता था, यानी उसके मार्क्स हमेशा अच्छे आते थे क्योंकि वो स्पेलिंग लिखने में बहुत अच्छा था। It was a rule that the children making 6 spelling mistakes would correct all the incorrect spellings at least 15 times. अब क्लास में एक रूल था, रूल ये था कि जो भी बच्चा 6 स्पेलिंग्स मिस्टेक्स करेगा और उसको वो सभी इनकरेक्ट स्पेलिंग्स को 15 टाइम्स लिखना पड़ेगा। Sonali who sat next to Zaidi always struggled with spellings. अब सोनाली एक लड़की थी जो जैदी के साइड में बैठती थी, उसको हमेशा स्ट्रगल होता था। स्ट्रगल का मतलब दिक्कत परेशानी होती थी स्पेलिंग्स लिखने में। Last week she wrote 8 spellings incorrectly which meant copying each word 15 times. पिछले ही हफ्ते जब क्लास में टेस्ट हुआ था तो सोनाली ने 8 स्पेलिंग्स गलत लिखी थी। इसका मतलब ये था कि उन 8 स्पेलिंग्स को उसको फिफ-, हर एक स्पेलिंग को 15 टाइम्स लिखना था। Zaidi grew so confident that he decided not to study for the next test. Zaidi इतना कॉन्फिडेंट था अपने आप को लेकर कि ओ मैं तो बहुत अच्छी स्पेलिंग्स लिखता हूँ, बहुत सारी स्पेलिंग्स सही होती हैं। उसे नेक्स्ट टेस्ट के लिए डिसाइड किया कि वो पढ़ के ही नहीं जाएगा, वो तो सब आता है उसको, वो पढ़ के ही नहीं गया, ओवर कॉन्फिडेंस था उसमें। ठीक है। द टेस्ट बिगैन, अब टेस्ट शुरू हुआ। Mrs Bonamy, their English class teacher, pronounced each word and then repeated it. Mrs Bonamy जो जैदी की क्लास की क्लास english टीचर थी, उन्होंने वर्ड्स को बोलना शुरू किया। प्रोनाउंस का मतलब हो गया बोलना, यानी किसी शब्द को बोलने का तरीका, ठीक है, correct way of saying a word, उसको प्रोनाउंसिएशन बोलते हैं। प्रोनाउंस करना शुरू किया और हर वर्ड को बोलने के बाद उसको रिपीट भी किया। Everything was okay until she said handkerchief. हर चीज़, सब सारी चीज़ें बिल्कुल सही चल रही थी जब तक उन्होंने हैंकरचीफ नहीं बोला था। जैदी स्क्रिबल्ड, अब जैदी ने लिखना शुरू किया। H A N D K E R C H, now what, I और ई। जैदी ने जब लिखना शुरू किया तो उसने स्पेलिंग का एक एक लेटर लिखना शुरू किया। अब लास्ट में उसको लगा कि लास्ट में आई आएगा या फिर ई आएगा, उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या लिखे इसके बाद। हिज माइंड वॉज ब्लैंक, उसका दिमाग पूरी तरह से खाली था, मतलब ब्लैंक का मतलब हो गया कुछ ना समझ आना कि हम क्या करें आगे।
His eyes rolled to his right where Sonali was sitting. उसने अपनी आंखें जो थी वो एकदम नीचे करके रोल करी और देखा कि बगल में जो सोनाली बैठी थी उसके, उसकी कॉपी में देखने की कोशिश करी। There it was written in her handwriting, और उसकी हैंड राइटिंग में, सोनाली के हैंड राइटिंग में पूरी स्पेलिंग लिखी हुई थी और उसने देख ली थी वो spelling. His eyes went quickly back to his own paper and finished the word with the letters I E F. फिर उसने, जैदी ने दोबारा सोनाली कॉपी से देख करके अपनी कॉपी में फटाफट से लास्ट में लेटर्स आई ई एफ लिख दिया और अपनी स्पेलिंग कंप्लीट कर ली। He remained tense as, he remained tense as Mrs. Bo-, Bonami read the word aloud for a final brush up. अब बोनामी की, बोनामी मैम क्योंकि बार बार स्पेलिंग्स को रिपीट करती थी तो फाइनली बोनामी मैम ने फिर से स्पेलिंग को रिपीट किया फाइनल ब्रशअप के लिए। फाइनल ब्रशअप का मतलब हो गया आखिरी बार बोलने के लिए, जिससे कि बच्चे अगर कुछ मिस कर रहे हों, मिस आउट कर रहे हों स्पेलिंग में कोई लेटर लिखने का, तो वो लिख सकें। He had copied from another child for the first time. जैदी ने पहली बार ऐसा हुआ था कि जैदी ने किसी दूसरे के बच्चे से, बच्चे की कॉपी से चीटिंग करी थी। Is this the way I want to maintain my perfect score by copying from others, he thought. अब जैदी ने मन ही मन सोचा कि क्या ये तरीका है, इस तरह से क्या मैं चीटिंग कर करके अपना Perfect score जो मैं बना के रखता हूँ वो मेंटेन करूँगा, कि दूसरों की कॉपियों में से चीटिंग करूँगा और अपने अच्छे अच्छे नंबर लेके आऊँगा। He was upset. अब वो दुखी था। Something was troubling him strongly. उसको कुछ तो चीज़ थी, कोई तो बात थी जो उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रही थी। He quickly erased the word and replaced it with what he knew as the answer. उसने फटाफट से क्या किया, उसने जो चीटिंग किया था उसको इरेज किया और जो स्पेलिंग उसको लग रहा था कि उसको लिखना चाहिए उसने वही लेटर्स लिख दिए। He wrote E I F. जैदी ने लास्ट में जो आई ई एफ सोनाली से कॉपी किया था उसको इरेज करके ई आई एफ लिख दिया। He put down his pencil and sighed with relief. फिर जैदी ने अपनी पेंसिल रखी और बहुत सुकून से सांस ली। So what if I do not have the perfect score, at least I will live with my honesty. जैदी ने अपने आप से बोला कि तो क्या हुआ अगर मेरा Perfect score नहीं है, एटलीस्ट मैं ऑनेस्टी के साथ रह सकता हूँ। एट ला-, at least I will live with my honesty, यानी कि मैं एटलीस्ट अपनी ऑनेस्टी के साथ रह सकता हूँ। इसका मतलब क्या है स्टूडेंट्स, इस चैप्टर से आपको क्या समझ में आता है कि कभी भी हमको जो चीज़ आती है वो हमेशा हमें करनी चाहिए, दूसरों की चीज़ें नहीं कॉपी करनी चाहिए। जैदी ने किया, फिर जैदी को लगा कि ये चीज़ सही नहीं है और उसने अपनी चीज़ें दोबारा से जो वो सोचता था उसने वही लिखा। इसीलिए चीटिंग करना अच्छी बात नहीं है। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर करें। Thank you.